इस बैल का नाम पप्पू है और पप्पू के रेस्क्यू की शुवात बड़े ही मासूम ढंग से हुई गाउं से चंद लोग हमें बुलाने आए कि पिस बच्चों ने खेल खेल में एक बैल के पैर में रिब्बन बांद दिया है और हम उसे फटा-फट चल के काट दे जब हम मौके में पहुँचे तो पप्पू जी ए खेत में घूम रहे थे उस पे एक नज़र डालता ही हमें लगा कि यार इतने बड़े बैल को बच्चों ने आखिर काबू में किया कैसे जब हम पप्पू को देखके ये सोच रहे थे तो पप्पू ने हमें देखा और उसको थोड़ा खत्रा लगा और उसने वहां से कटना ही उचित समझा हमें पप्पू के पैर में बंदा हुआ रिब्बन तो नज़र नहीं आ रहा था पर घास इतनी लंबी थी कि हमें उसका पैर भी ठीक से नज़र नहीं आ रहा था यह रिब्बन उन्होंने आज कल में नहीं एक तेड़ साल पहले बांदा था जब पप्पू एक बच्छडा था और थोड़ा छोटा था गाव में उसको कोई छोड़ गया था जैसा कि आम तोर पे बच्छडों के साथ होता है अब बच्चे तो बच्चे हैं गाए के हो या इनसान के इन बच्चों ने पप्पू को अपनी टोली में शामिल कर लिया और जैसे बच्चे एक उसरे को फ्रिंड्शिप बैंड बांगते होंगे उन्होंने पप्पू को भी एक रिब्बन बांद दिया लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा हुआ रिब्बन दीरे दीरे उसके पैर को पाटता हुआ अंदर चला जा आम तोर पे ऐसी कॉल्स उन बच्छडों के लिए आती है जिनको सडक पे छोड़ने से पहले डेरी वालों ने गले की रस्सी उतार ही नहीं होती और जैसे जैसे ये बच्छडे बड़े होते हैं यही रस्सी उनके लिए फासी का काम करती है अब पपू को चलने में तकलीफ हो रही थी और वो किसी को अपने पास भी नहीं आने दे रहा था वो तो वहां खड़ा होके गर्दन हिला इलाके मानों ये कह रहा था कि मेरे पास भी मत आना पर वो जैसे ही इतना स्थिर हुआ कि उस पे निशाना साधा जा सके साहिल ने गन चला दी और डार्ट में भरी बेहोशी की दवाई पूरी पपू के अंदर उतर गई हमें लगा कि वो धीला पड़ गया और हमने उसको घेर लिया और खुद को घिरा देख वो बड़ी फूर्ती से उठा और वहां से भाग गया हमें समझ में आ गया कि ये तो बस नाम का ही पपू है हमें डर था कि इस भाग दोड़ में उसका घाव और गैरा ना हो जाए हमने उसको थोड़ा शान्त होने का समय दिया वैसे यही स्ट्राटजी हम अपने रिष्टों पे भी अपलाई कर सकते हैं एकांथ पाके पपू जी फिर खेत में विचरन करने लगे और घास चरने लगे बासो के एक जुंड की आड लेके हमने उस पे दूसरा निशाना सादा ये स्ट्राटजी रिष्टों पे मत अपलाई करियेगा अब पपू बढ़िया नशे में था पर फिर भी रुक नहीं रहा था और किसी मस्त हाथी की तरह आगे आगे चला जा रहा था जब वो एक बड़े से मैदान में पहुंचा तो पहली बार उसका घाव हमें अब साफ साफ दिखा वो रिबबन इतनी बुरी तरह उसके पैर के अंदर घुष चुका था कि ऐसा लग रहा था कि उसका पैर दो हिस्सों में बढ़ चुका है हम तो सिर्फ वहां रिबबन काटने गए थे पर पप्पू का घाव इतना गहरा था कि उसको क्लीनिक पे ले जाके इलाज करना जरूरी था जैसे ही उसको अपने सास ले जाने के लिए हमने पप्पू के गले में रस्ती डाली तो पप्पू तो धमचर की तरह वहीं बैठ गया अब क्योंकि हम स्ट्रेचर को लेके गए नहीं थे आनन पानन में तिरपाल का इंजाम किया गया जैसे अच्छे दोस्तों को जब पता होता है कि आपके लिए क्या सही है तो वह आपकी एक नहीं सुनते उन बच्चों ने भी पप्पू की एक नहीं सुने तो अब हम दो और हमारे अनेकों पप्पू को जीप में लादा गया रिब्बन से हुआ घाव अब इतना पुराना हो चुका था कि रिब्बन के उपर मास एक परत तक आचुकी थी इस सब में हमें कई घंटे लग गए पर आखिरकार पप्पू को रिब्बन से मुट्टी मिल ही गई बच्चों की जिस गल् जी को बच्चों ने माना उससे सीखा और जाहिर सी बात है बच्चे अब वो गल्ती दोहराएंगे नहीं हमारी जिस गल्ती के वज़ए से पप्पू सड़क पे आया जब तक हम उसको मानेंगे नहीं उससे सीखेंगे नहीं और उसको दोहराते रहेंगे पप्पू जैसे अज़ार और बच्छडे रोज सड़त पे आते रहेंगे